Hello student, welcome you all at a Future Series Institute online platform. आज पढ़ेंगे हम लोग मैथ्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, जिस टॉपिक से लगभग हर एग्जाम में कुछ ना कुछ क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नंबर सिस्टम का एक बेस्ट टॉपिक उसको बोल सकते हैं हम लोग। तो आज मैथ्स पढ़ रहे हैं हम लोग और मैथ्स का हमारा जो टॉपिक है that is LCM and HCF. यानी ये एक ऐसा टॉपिक है जो हर बच्चे को आना चाहिए, क्योंकि नंबर सिस्टम का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और कई टॉपिकों में ये आपको देखने को मिलेगा। इसके ये आपको कई ऐसे टॉपिक्स होंगे जहाँ पे आपको LCM HCF की जरूरत भी पड़ने वाली है, रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले इसका थोड़ा सा फाउंडेशन सीखते हैं, बेस सीखते हैं, क्या है LCM HCF एक्चुअली। LCM का full form least common multiple और इसका full form highest common factor. तो देखिए, सबसे पहले तो हमें समझना पड़ेगा ये मल्टीपल क्या होता है और ये फैक्टर क्या होता है, ये दो बातें सीखनी पड़ेगी। मल्टीपल तो सिंपल सी चीज है, कोई भी नंबर है उसका जो टेबल बोलते हो मल्टीपल है। जैसे टू है, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, ये सारे के सारे क्या है, मल्टीपल है किसके, दो के। इसी ढंग से मैं किसी भी नंबर का, जैसे आठ का मल्टीपल लिखना चाहूँ तो ये आठ के सारे के सारे क्या हो जाएंगे, मल्टीपल हो जाएंगे। तो इस ढंग से मैं मल्टीपल लिख सकता हूं। तो किसी भी नंबर के मल्टीपल ऐसे मल्टीप्लाई करके निकाले जा सकते हैं। और ये क्वेश्चन आता है कि भैया कितने मल्टीपल होते हैं, how many multiples a number have, तो इसका आंसर होगा इन्फिनिटली मेनी मल्टीपल्स, यानी इसके नंबर काउंट नहीं कर सकते, कितनी बार मल्टीप्लाई करते रहो कोई टेंशन नहीं है। तो मल्टीपल वर्ड का मतलब हो गया ये। दूसरा होता है फैक्टर। फैक्टर का मीन्स होता है बच्चों कि कोई भी नंबर है, लाइक मैंने लिखा सिक्स, तो सिक्स में जिन जिन नंबरों का डिवाइड जाता है ना वो उसके फैक्टर है। ये इसके फैक्टर हो गए सिक्स के। तो सिक्स के फैक्टर है वन, टू, थ्री एंड सिक्स। इसी ढंग से मैं बात करूं कि टेन के फैक्टर क्या है भाई, तो टेन के फैक्टर वन हो गया, टू हो गया, फाइव हो गया एंड टेन हो गया। तो ये इसके फैक्टर हो गए। तो ये चीज ध्यान रखनी है। फैक्टर का मीन्स, फैक्टर का मीन्स एक नंबर में जिन जिन नंबरों का डिवाइड जाता है वो सारे के सारे क्या होते हैं, उसके फैक्टर होते हैं। यानी number divide by these number ना, उसे बोलते हैं हम लोग फैक्टर बोलते हैं। अब बच्चों फैक्टर जो हैं वो कितने होंगे, देखो यहाँ पे फैक्टर इसके चार हैं, इसके चार हैं। जैसे बात करूँ मान लीजिए इलेवन, तो इलेवन के फैक्टर वन और इलेवन दो ही फैक्टर हैं। तो नंबर ऑफ फैक्टर काउंटेबल है, ये तो अनकाउंटेबल है, यानी काउंट नहीं कर सकती। ये इन्फानाइट होते हैं, ये फाइनाइट होते हैं, काउंटेबल होते हैं, गिना जा सकता है, फिक्स फैक्टर होते हैं। और फैक्टर के बेस पे ही टाइप्स ऑफ नंबर होते हैं। दो फैक्टर वाले को हम प्राइम नंबर बोलते हैं, जिसके एग्जैक्टली दो फैक्टर हो। दो से ज्यादा फैक्टर वाले को कंपोजिट नंबर बोलते हैं। और कॉमन फैक्टर दो नंबरों का यदि वन हो उसे को प्राइम नंबर बोलते हैं। तो फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा कि फैक्टर और मल्टीपल क्या होते हैं। अब समझते हैं हम लोग कि भैया फैक्टर और मल्टीपल हमने समझ लिया, फैक्टर क्या होता है, मल्टीपल क्या होता है समझ लिया। अब LCM का मतलब क्या हुआ, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। मैंने दो नंबर ले लिया, मान लीजिए ट्वेल्व, दूसरा नंबर लिया मैंने टेन। अब मैंने इनके मल्टीपल लिखने स्टार्ट किए। देखिए ये कॉमन नहीं है, ठीक है, टू जा ट्वेंटी फोर, ये टू जा ट्वेंटी, ये थ्री जा और ये थ्री जा, इतना हो गया। ये फोर जा, ये फोर जा, ये फाइव जा, ये फाइव जा, ये सिक्स जा और ये सिक्स जा। अब आपको आगे और मल्टीपल वैसे लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है, बहुत सारे और मल्टीपल आगे होंगे, लेकिन हमें सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल सेलेक्ट करना है। सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल की बात कर रहा हूं, तो यहाँ पे देखो सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल क्या है, 60 है। यहाँ पे सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल 60 है, यानी 60 सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल है। आगे जाओगे यहाँ पे 120 आएगा, यहाँ भी 120 आएगा, 180 आएगा, 180 आएगा, 240 आएगा, 240 आएगा, ऐसे बहुत सारे कॉमन मल्टीपल आ गए, इन्फिनिटली मेनी मल्टीपल्स हैं, लेकिन सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल 60 है। तो इस इन दो नंबरों का, किन दो नंबरों का, 10 एंड 12 का जो LCM आ गया, LCM आ गया that is 60, that is 60। तो ये तरीका है, ये समझ है, ये, ये एक नॉलेज रखना है हमें एक्चुअली LCM होता क्या है। निकालने का तरीका दो होते हैं, या तो हम लोग जैसे 10 है तो 10 को लिखा 2 मल्टीप्लाई विद 5 और 12 को लिखा हमने 2 मल्टीप्लाई विद 2 मल्टीप्लाई विद 3। अब देखा जो कॉमन है उसको एक बार लिखना है LCM में, जो कॉमन है उसको एक बार लिखना है, फिर जो कॉमन नहीं है वो सारे लिख देने हैं आपको। अब इनको मल्टीप्लाई करें 10 और ये हो गया 60। एक LCM निकालने का प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड ये है। दूसरा डिवीजन मेथड है जिसमें आप दो नंबरों जिनका भी LCM निकालना है उनको साथ लिख करके ऐसे आप डिवाइड करना स्टार्ट करो। सबसे छोटे नंबर से स्टार्ट करना है। देखिए वन, वन क्यों नहीं यूज करते, क्योंकि वन से डिवाइड करेंगे नंबर वापस रिपीट हो जाएगा, तो टू से स्टार्ट करते हैं। टू से डिवाइड किया फाइव टाइम, टू से डिवाइड किया सिक्स टाइम, टू से डिवाइड किया डिवाइड नहीं होगा थ्री टाइम, थ्री से सॉरी ये फाइव आ जाएगा ना, थ्री से डिवाइड किया ये जाएगा नहीं और ये जाएगा वन टाइम, ये फाइव से डिवाइड किया ये वन और वन आ गया। अल्टीमेटली इन दोनों का LCM two multiply with two multiply three multiply with five, यानी इन दोनों का LCM जो आएगा वो आ जाएगा two multiply with two multiply three multiply with five. Ultimately इसका आंसर क्या आ गया बच्चों, सिक्सटी आंसर आ गया। तो ये दो तरीके हैं LCM निकालने का, जो भी आपको ईजी लगे वो निकाल लीजिए, बहुत आसानी से LCM निकालते हैं। अब LCM में हमने एक बात सीख ली कि LCM यदि दो नंबर ले रहे हैं टेन और ट्वेल्व, तो LCM हमेशा बड़े वाले नंबर के बराबर या इससे बड़ा ही होगा, इससे छोटा नहीं हो सकता। क्योंकि LCM होता क्या, लिस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी जितने भी नंबर नीचे जिनका LCM निकाल रहा हूं उनका मल्टीपल देख रहा हूं, तो मल्टीपल कभी भी बड़े वाले नंबर से छोटा तो नहीं हो सकता। अब टेन और ट्वेल्व का निकाल रहा हूं तो कभी भी LCM ट्वेल्व से कम नहीं आ सकता। क्यों? क्योंकि ट्वेल्व का तो मल्टीपल ढूंढना है, हाँ वन जाए ढूंढो तो ट्वेल्व तो आएगा ही आएगा ना। तो ध्यान रख क्या रखना है, LCM हमेशा हमेशा जो नंबर होते हैं उन नंबरों में हमेशा उनसे बड़ा जो नंबर इन दोनों में से या तीनों में से या पांचों में से जिनका LCM निकाल रहे हो उनसे हमेशा बड़ा होगा, उनसे छोटा नहीं होगा। उन बड़े वाले नंबरों को कोई ना कोई टेबल में हम लोग बोलेंगे तो कोई ना कोई मल्टीपल जरूर होगा। तो LCM समझ लिया हमने। अब बात करते हैं HCF की हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। अब यदि यदि कोई मान लीजिए मैंने नंबर लिया, मान लीजिए मैंने नंबर लिया टेन और ट्वेल्व ले लेते हैं ताकि इजी रहेगा समझने में।
अब इसके फैक्टर निकालने, तो आप फैक्टर कैसे निकाल सकते हो? फैक्टर डायरेक्टली आपको यदि थोड़ा पता है तो आप ऐसे लिख सकते हो। डायरेक्टली यदि आपको फैक्टर पता है तो आप ऐसे फैक्टर लिख सकते हो बच्चों, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन यदि आपको फैक्टर नहीं पता है तो फिर दिक्कत है, फिर आपको फैक्टर निकालने होंगे। आपको ये देखो इसमें कॉमन मल्टीपल क्या ओनली टू है, तो इसका HCF क्या हो जाएगा बच्चों, इसका HCF हो जाएगा टू। एक तरीका है निकालने का। दूसरा तरीका है इसके फैक्टर निकालो इंडिविजुअली, ऐसे टू से डिवाइड किया फाइव टाइम, फाइव से डिवाइड किया वन टाइम, ट्वेल्व, टू से डिवाइड किया सिक्स टाइम, टू से डिवाइड किया थ्री टाइम, थ्री से डिवाइड किया वन टाइम। कॉमन क्या है बच्चों, टेन का मतलब हो गया वही टू मल्टीप्लाई विद फाइव, और ट्वेल्व का मतलब हो गया two multiply with two multiply with three. ये देखिए कॉमन ओनली टू है, तो इनका HCF कितना आ गया बच्चों, टू आ गया। तो ये कोई भी तरीका आप देखेंगे वहां से आंसर आपको आ जाएगा। इन दोनों का जो HCF है वो कितना आ गया बच्चों, इन दोनों का HCF जो कितना आ गया वो टू आ गया। अब एक चीज ध्यान रखनी है, HCF क्या होता है, HCF क्या होता है, जो भी गिवन नंबर होते हैं, जो भी गिवन नंबर होते हैं उसमें दोनों में डिवाइड जाना चाहिए उसका। जो भी दो नंबर या तीन नंबर जिनका भी निकाल रहे हैं उन दोनों में उसका डिवाइड जाना चाहिए, और वो सबसे बड़ा नंबर होना चाहिए, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, सबसे बड़ा नंबर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होना चाहिए। तो एक चीज कंफर्म है कि जो भी नंबर है जैसे टेन और ट्वेल्व है, HCF मैक्सिमम टेन हो सकता है। अब टेन से बड़ा तो नहीं हो सकता ना, टेन से बड़ा नंबर हम लोग ले ले HCF में, तो वो टेन को डिवाइड कैसे करेगा, टेन को डिवाइड नहीं करेगा। तो ये छोटी बात है, यदि आप ये समझ जाते हैं कि LCM बड़े वाले नंबर से हमेशा बड़ा होगा और HCF छोटे वाले नंबर के बराबर या हमेशा उससे छोटा होगा, तो चार ऑप्शन में से कोई एक दो ऑप्शन आप हटा सकते हैं जब भी आप क्वेश्चन करेंगे। कि बेसिक बातें आपको पता होनी बहुत जरूरी है। चलिए बच्चों, LCM HCF आपको समझ में आया होगा। आ, कुछ चीजें यहाँ पे थोड़ी सी और लिख देता हूं मैं। यदि मान लीजिए बात करें प्राइम नंबर की, तो प्राइम नंबर को लेके बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि प्राइम नंबर का जो LCM होता है वो हमेशा प्रोडक्ट ऑफ नंबर होता है, प्रोडक्ट ऑफ गिवन नंबर, ये हमेशा याद रखना। और उन दोनों का जो HCF होता है बच्चों वो हमेशा वन होता है। दो प्राइम नंबर या तीन प्राइम नंबर ले रहा हूं तो प्राइम नंबर का HCF हमेशा और हमेशा क्या होगा बच्चों, वन हो, HCF, HCF हमेशा वन होगा और LCM हमेशा product of the given number होगा। ये मुझे ध्यान रखना है प्राइम नंबर के बारे में। डायरेक्ट थ्योरी की चीजें हैं, डायरेक्ट समझना है और समझ भी सकते हो। देखिए सेवन और फाइव है, इसके अंदर यदि मुझे हाईएस्ट लीस्ट कॉमन मल्टीपल पता करना है तो कॉमन मल्टीपल इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तभी आएगा। और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर तो कॉमन फैक्टर में ओनली वन ही होता है हमेशा, ये आप करके देखेंगे तो भी वन ही आएगा। तो बच्चों ध्यान क्या रखना है, यदि दो प्राइम नंबर है तो उनका HCF हमेशा वन आएगा, LCM हमेशा कितना आएगा, प्रोडक्ट तो गिवन नंबर आएगा। ये हमें बेसिकली बात हमें पता होनी चाहिए। ये हमने थोड़ा सा बेसिक सीख लिया LCM HCF के बारे में, और जैसे जैसे क्वेश्चन करेंगे नई नई चीजें आएंगी, हम उनको सीखते हुए चलेंगे, उनको समझते हुए चलेंगे। Which number is a multiple of all the three number in, देखो which number is a multiple of.
इनका मल्टीपल होना चाहिए। किसका? फोर का, एट का और सिक्स का। इस इनका कोई मल्टीपल ढूंढना है यहां से, कोई बात नहीं। अब मल्टीपल ढूंढना है तो तीनों से डिवाइड होना चाहिए ऐसा मल्टीपल, इसका मतलब कॉमन मल्टीपल। अब लिस्ट बात नहीं करी, पहले कॉमन मल्टीपल निकाल लेते हैं हम लोग। तो इनका कॉमन मल्टीपल निकालने मतलब LCM लेना पड़ेगा हमें, LCM ले लेते। पहले टू से डिवाइड करेंगे हम लोग, टू बार, फोर बार, थ्री बार, टू से डिवाइड करेंगे वन बार, टू बार और थ्री बार, टू से डिवाइड करेंगे वन, वन और थ्री, और थ्री से डिवाइड करेंगे वन, वन और वन, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। तो इन दोनों का जो कॉमन मल्टीपल आ गया that is twenty four, that is twenty four. अब ट्वेंटी फोर आ गया कॉमन मल्टीपल। अब भाई आंसर में ट्वेंटी फोर का है। अब हमें देखना है, हमारे पास चार ऑप्शन है। हमारे पास थ्री नाइन्टी सिक्स है एक तो, दूसरा हमारे पास कौन सा है सिक्स सिक्स फोर है, तीसरा हमारे सिक्स नाइन सिक्स है, और चौथा हमारे पास कौन है फाइव फोर थ्री टू। हमें चेक करना है कि भाई इनके अंदर ट्वेंटी फोर का डिवाइड किस में जा रहा है। अब ये अल्टीमेटली देखो बच्चों, समझना क्या है, देखो ट्वेंटी फोर है, ट्वेंटी फोर है, ये इसमें डिवाइड किसका, वन का जाता है, टू का जाता है, थ्री का जाता है, फोर का जा रहा है, सिक्स का जा रहा है, एट का जा रहा है, ट्वेल्व का जा रहा है और ट्वेंटी फोर का जा रहा है। ये इसके फैक्टर है। तो सिंपल सा मतलब समझा हमने कि भैया जिसके अंदर ट्वेंटी फोर का डिवाइड जाएगा उसमें थ्री का डिवाइड जाएगा, ताकि कुछ ऑप्शंस को एलिमिनेट करना आसान हो जाएगा। क्या सारे नंबर थ्री से डिविजिबल है? देखो इसके डिजिट्स का सम कितना हो रहा है, एटीन, थ्री से डिविजिबल है। इसके डिजिट का सम कितना हो रहा है बच्चों, सिक्सटीन हो रहा है। छह और छह बारह, बारह और चार सोलह, सिक्सटीन हो रहा है। इसमें थ्री का डिवाइड नहीं जा रहा, जिसमें थ्री का डिवाइड नहीं जा रहा उसमें ट्वेंटी फोर का डिवाइड जाने का सवाल ही नहीं होता। इसके डिजिट्स का सम देखो कितना हो रहा है बच्चों, नौ और पांच, देखो फाइव और थ्री नाइन, नाइन और थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व और हो गया ट्वेंटी फोर। इसमें भी थ्री का डिवाइड नहीं जा रहा, तो सवाल ही नहीं बनता कि इसमें ट्वेंटी फोर का डिवाइड जाएगा। देखिए मैंने दो ऑप्शंस को एलिमिनेट कर दिया, यहाँ से हटा दिया। इजी रहता है चीज़ों को यदि आपने बेसिक सीख रखा है। दो ऑप्शन हट गए यहाँ से। अब मुझे चेक करना है कि थ्री नाइन्टी सिक्स होगा या सिक्स नाइन्टी सिक्स होगा, ये मुझे देखना है ना। सिक्स नाइन्टी सिक्स होगा। अब देखो बच्चों, अब देखो इसमें इसमें हम लोग चेक देगा थ्री का तो दोनों में जा रहा है, टेंशन खत्म। तो थ्री के लिए तो अब अब आगे तो ट्वेंटी फोर का डिवाइड डायरेक्ट डिवाइड भी कर सकते हैं हम लोग। हमें एक में किसी में एक डिवाइड कर लेना है, दूसरे वाले अपने आप बाद में चेक कर लेंगे। ट्वेंटी फोर से आपको डिवाइड करना है। अब यदि आपको ट्वेंटी फोर का डिवाइड आता है तो ठीक है, वरना आप छोटे नंबरों से डिवाइड कर लीजिए। छोटे चार से डिवाइड कर लीजिए छः बार, इसको चार से डिवाइड करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स होता है, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, थ्री बच गया, अगेन फोर नाइन जा थर्टी सिक्स आ गया, नाइन्टी नाइन आ गया। कितना आ गया, नाइन्टी नाइन आ गया, है ना। नाइन्टी नाइन हमारे पास आ गया, क्योंकि नाइन्टी नाइन को यदि मैं ट्वेंटी नाइन्टी नाइन को यदि सिक्स बार मल्टीप्लाई करूं तो कितना आता है, थ्री नाइन्टी नाइन्टी नाइन आ गया ना अपना।
ठीक है, मैंने फोर से डिवाइड किया, फोर से डिवाइड किया, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, थ्री बच गया थर्टी सिक्स। ठीक है, चलो ये बात हमें समझ में आ गई कि भाई हाँ ये वाली बात समझ। अब थ्री से डिवाइड करो, थ्री से डिवाइड करेंगे टू टाइम, ये थ्री से डिवाइड करेंगे थर्टी थ्री टाइम। अब आगे इस पर डिवाइड नहीं हो रहा, इसका मतलब ये ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया। हमें हंड्रेड परसेंट पता लग गया कि ये वाला ऑप्शन तो नहीं है बच्चों, ये वाला ऑप्शन मेरा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा कि इसके अंदर 24 का डिवाइड जा रहा है। तो ऐसे आपको करना पड़ेगा, थोड़ा सा कैलकुलेशन तो करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, तभी जाके क्वेश्चन का आंसर आएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, सिक्स नाइन सिक्स इसका क्या है, राइट आंसर है बच्चों। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the largest number which divides, वो सबसे बड़ा नंबर जिससे डिवाइड करें 270 को और 426 को, तो लीव करें रिमाइंडर इज सिक्स, यानी 270 को डिवाइड करना है और 426 को डिवाइड करना है, किससे, कोई बड़े से बड़े नंबर से। रिमाइंडर कितना आना चाहिए, 6 आना चाहिए। रिमाइंडर कितना आना चाहिए बच्चों, 6 आना चाहिए। अब रिमाइंडर 6 आना चाहिए, इसका मतलब मैं वो सबसे बड़ा नंबर ढूंढूंगा जिसका डिवाइड इसमें लगाऊं तो भी रिमाइंडर 6, इसमें लगाऊं तो भी रिमाइंडर 6, 26 मतलब 6 रिमाइंडर आना चाहिए। इसका मतलब क्या, यदि मैं इसमें से 6 माइनस कर दूं, यदि मैं 6 माइनस कर दूं तो क्या बचेगा, 264। अब यदि 264 में इसका डिवाइड लगाऊंगा तो डिवाइड पूरा पूरा जाएगा, क्योंकि मैं 270 में डिवाइड लगा रहा था, रिमाइंडर 6 बच रहा था। अब मैंने 6 माइनस ही कर दिया, काम खत्म कर दिया, और यहां से भी 6 माइनस कर दिया, तो कितना हो गया बच्चों, यहाँ पे ये दोनों नंबर पूरे पूरे डिविजिबल हैं गिवन नंबर से, पूरे पूरे डिविजिबल हैं गिवन नंबर से, यानी वो सबसे बड़ा नंबर है ये, ये वो सबसे बड़ा नंबर है जिसका डिवाइड लगाने से 264 और 420 दोनों के दोनों डिविजिबल है, दोनों के दोनों डिविजिबल है, यानी सबसे बड़ा नंबर बोले तो highest common factor L H C F निकालना है। यानी ये क्या है बच्चों, ये HCF है। क्या ये HCF है? और HCF निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अब देखो कुछ चीजें हैं जो मुझे यहाँ से बहुत आसानी से समझ लेनी है, बहुत ध्यान से मुझे समझ लेनी है कि कैसे इस चीज को करना है, बहुत ही ध्यान से मुझे सुनना है, समझना है चीजों को, ठीक है। अब देखो बेटा 264 और ये, इन दोनों में कॉमन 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 मुझे क्या ढूंढना है, कॉमन मल्टीपल ढूंढना है, कॉमन फैक्टर ढूंढना है। तो मुझे तरीका है HCF निकालने का तरीका मैंने सिखा रखा है, इनके फैक्टर कर लो, 264 के फैक्टर कर लो बच्चों, 264 के फैक्टर कर लो, 2 1 जा 3 जा 2 जा, अगेन 2 से जाएगा, ये जाएगा 6 टाइम, अगेन बच गया जाएगा 6 टाइम, अगेन 2 से डिवाइड कर लो कितना आ गया 33, अगेन 3 से डिवाइड कर लो कितना आ गया 11, और 11 से डिवाइड कर लो बच्चों आ गया 1। अब ये आ गया 420, 420 में डिवाइड करो बच्चों, 2 से डिवाइड करो, 2 1 0, 2 से डिवाइड करो 1 जीरो फाइव। अब थ्री से डिवाइड कर दो, थ्री से डिवाइड कर दो तो थ्री एंड फाइव, फाइव से डिवाइड कर दो सेवन, सेवन से डिवाइड कर दो वन। अब हमें कॉमन देखना है कि कॉमन क्या है यहाँ से, यहाँ से कॉमन क्या है। देखो कॉमन टू है दोनों में, अगेन एक टू है कॉमन दोनों में, थ्री है दोनों में, थ्री कॉमन है और कुछ भी कॉमन नहीं है। तो कॉमन क्या है, two multiply with two multiply with three, यानी आंसर कितना आ गया ट्वेल्व, यानी वो सबसे बड़ा नंबर ट्वेल्व है, यानी सबसे बड़ा नंबर ट्वेल्व है। यदि ट्वेल्व से डिवाइड करोगे किसको, टू सेवेंटी को, आ, तो भी रिमाइंडर सिक्स बचेगा, और फोर ट्वेंटी सिक्स को डिवाइड करोगे तो भी रिमाइंडर कितना बचेगा बच्चों, सिक्स बचेगा। तो इस ढंग से निकाल लेते हैं, जो भी रिमाइंडर होता है माइनस करके कैलकुलेट कर लेते हैं बच्चों। Sum of HCM and LCF, हमें सम निकालना है इनके LCM का और इनके HCF का, हमें सम निकालना है इनके LCM का और HCF का, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आराम से इनका निकाल सकते हैं। तो देखो बच्चों, सबसे पहले हमें निकालना पड़ेगा कि हमारे पास तीन नंबर हैं, ये तीन नंबर हैं, इनका क्या निकालना पड़ेगा, HCF निकालना है पहले, ठीक है, और फिर क्या निकालना है, इनका LCM निकालना है। तो इनके क्या करो, फैक्टर निकाल लो। फैक्टर कैसे निकालोगे, देखो 45 है, 45 में सबसे पहले देखो टू का डिवाइड नहीं जा रहा, थ्री का डिवाइड जा रहा है फिफ्टीन टाइम, थ्री का डिवाइड जा रहा है फाइव टाइम, फाइव का डिवाइड जा रहा है वन टाइम। ये निकल गए फैक्टर किसके, 45 के। इसी ढंग से आप 60 को ले लो, 60 के फैक्टर निकालिए तो 60 टू से डिवाइड करेंगे थ्री टाइम, टू से थर्टी टाइम, टू से डिवाइड करेंगे फिफ्टीन टाइम, थ्री से डिवाइड करेंगे फाइव टाइम, फाइव से डिवाइड करेंगे वन टाइम। अब ले लो 75 को, 75 में देखो सबसे पहले थ्री का डिवाइड जाएगा, टू का डिवाइड जा नहीं रहा, जाएगा ट्वेंटी फाइव टाइम, अगेन फाइव का डिवाइड जाएगा, फाइव का डिवाइड जाएगा, आंसर आ जाएगा वन। अब मैं इनको लिख क्या सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव में क्या लिखूंगा बच्चों, three multiply three multiply with five. Sixty में क्या लिखना है मुझे, two multiply two multiply three multiply with five, and seventy five में क्या लिखना है, three multiply with five multiply with five. अब यदि बात करें हम लोग HCF की, तो ओनली कॉमन फैक्टर, कॉमन क्या है बच्चों, यहाँ पे कॉमन क्या है, कॉमन देखो सब में क्या है, थ्री कॉमन है, सब में क्या है, थ्री कॉमन है, थ्री के अलावा कुछ भी कॉमन नहीं है, एक थ्री इसमें और है, और थ्री है नहीं, फाइव और कॉमन है, अच्छा फाइव तीनों में कॉमन है, फाइव तीनों में कॉमन आ रहा है, ओके फाइव तीनों में कॉमन आ गया, तो HCF कितना हो गया, थ्री मल्टीप्लाई विद फाइव, यानी कितना आ गया बच्चों, फिफ्टीन HCF आ गया। LCM की बात करें, LCM में जो कॉमन है उसको एक बार लिखना ही लिखना है, ठीक है। अब क्या बच गया, यहाँ बच गया थ्री, एक थ्री लिख दो, यहाँ बच गए दो टू, दो बार टू लिख दो, यहाँ क्या बच गया फाइव, एक बार फाइव लिख दो। अब इनको मल्टीप्लाई कर लो। अब मल्टीप्लाई करने का बहुत आसान तरीका, फाइव टू जा कितना हो गया बच्चों टेन, तो आगे लिख दो टेन, फाइव टू जा क्या हो गया टेन, आगे लिख दो टेन, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, थ्री थ्री जा कितना हो गया बच्चों नाइन, नाइन आ गया, आगे दो जीरो लगा दो, आंसर कितना आ गया नाइन हंड्रेड आ गया। अब क्या पूछा कि HCF प्लस LCM निकालना है। क्या निकालना है? HCF कितना है मेरा? HCF मेरा 15 है, LCM कितना मेरा 900 है, आंसर कितना आ गया? 915 आ गया। राइट आंसर is C. यानी क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा यदि आपने थोड़ी सी प्रैक्टिस कर रखी है, आराम से क्वेश्चन को बना सकते हो, बस थोड़ा सा देखना है और आपकी कैलकुलेशन अच्छी होनी चाहिए, मल्टीप्लाई अच्छे होने चाहिए। आप लोगों को जितने ज़्यादा मल्टीप्लाई आएंगे उतने जितने ज़्यादा टेबल्स याद है, और टेबल्स के अंदर भी कुछ टेबल्स हमेशा लर्न रखिए, जैसे लाइक 11 का टेबल है, 13 का है, 17 का है, 19 का है, 23 का है, 29 का है, 31 का है, 37 का। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि देखिए 27 का टेबल नहीं आता चल जाता है, क्योंकि आप इसमें 9 का डिवाइड भी जा रहा है, 3 का डिवाइड भी जा रहा है, लेकिन 23 का नहीं जाता क्योंकि 23 एक प्राइम नंबर है, 23 का टेबल नहीं आता तो आप कहीं ना कहीं फंसोगे जरूर। 13 का नहीं आता फंसोगे जरूर आप, 17 का नहीं आता फंसोगे जरूर, 19 का नहीं आता फंसोगे जरूर। तो ध्यान क्या रखना है, जितने भी प्राइम नंबर्स हैं कोशिश करें उन प्राइम नंबर्स की टेबल्स को लर्न करने का। तो चलिए अगली वीडियो में बात करेंगे और बेहतरीन तरह के क्वेश्चंस। इस वीडियो में इतना काफ़ी है, अगले वीडियो में और बहुत गजब के क्वेश्चंस करेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए, खूब सारी पढ़ाई करिए और आप लोगों के सपोर्ट और प्यार के लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखें, खूब सारी पढ़ाई करें। Wishing you very all the best and जय हिंद।